कि दोस्तों नमस्कार किसान उज्जुला प्लांटेशन के इस वीडियो मैं सीपी सिंग आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और एक ट्रेंड बहुत जादे मार्कीट में चल रहा है किसानों को लोग मालावार लगवाने में महोगनी लगवाने में सेव लगवाने में अनार लगवाने में में फ्लियो ट्मर्स के प्लांट लाओने में करोड पति बना लेकिनकिसान कर नहीं बनता सरकारे एक करती हैं कंपनिया प्लांटेशन के चेतर में करने वाली काम वे भी दावा करती हैं और बहुत सारे दावे होते हैं लेकिन किसान की स्थिती जोकित्यों रहती है इसके बारे में बहुत ज्यादा सोचनिये और विचारनिये प्रस्न यह खड़ा हो जाता है कि आखिर कारण क्या तो इसके बीच में में कारण है हमारे बहुत सारे किसान भाईयों ने अपना एक कंफर्ट जोन बना रखा है वे जिस भी क्लाइमेट में रहते हैं जिस भी स्टेट में रहते हैं वे जहां भी रहते हैं वे अपनी एक सोच क्रियेट करें पड़े हैं कि हमारे यहां पर यह ह लगाते हैं मक्की hidden डिष्टिक देखते हैं कहीं सारी पंजाब में अगर और वही प्रम्प्रगत फसले करता है। अगर हमें वो चाहिए जो आज तक हमारे पास नहीं है, तो हमें वो करना पड़ेगा जो आज तक हमने किया लगा है। आज हम आपको नीबू के बारे में बताना चाहेंगे। यह कागज नीबू है, और नीबू के पोधे की इस्तिति आप देख सकते हैं कि इसमें अभी फल लगावा है और मार्च का यह पहला सप्ता है, आप देख सकते हैं कि लगभग दस-दस के करीब इसमें फल आने हैं। दो, तीन, चार, पांच, छे, इसमें देखेंगे। इसमें भी ऐसी लगभग आप जो है आट-दस के आसपास में फल इसी पर लगएवे देख सकते हैं तो बहुत अच्छी वराइटी है और इसकी खास बात, सबसे विसेस बात यह है कि इसका जो फल पकता है, वो फल उस सम में उपल मार्कीट में यूज होने की, लेकिन बहुत सारे प्रोड़क्ड आपको पता है, सरफ में इसको यूज कर रहे हैं लोगात साबुन में इसको यूज कर रहे है इतने नीजू की चमक बार में थर इना तो जबात का जू और मार्केट देखने में आपको दिक्कत आएगी अगर आपकी पास कई हजार की क्वांटिटी में पोद्धे लगे हुए तो फिर आप कहीं पर भी उसके फल को लेकर के जा सकते हैं आजातपुर बहुत बड़ी मंडी है अगर आपके आसपास से दिल्ली पास पढ़ता है वह इसकी खास बात यह है और जैसे और फसलों में बीमारी आ जाती है तो इस पॉध्य में कम से कम बीमारी आते हैं आप देखेंगे कितनी मात्रा में ये जो हमारे पास नरसरी में पोध्ध उपलब्ध है इनमें फूल आ रहा है और अभी मार्च का पहला सकता है तो आप देख लेंगे समझ लेंगे इस बात को कि जितनी मात्रा में ये है इसकी quantity फूल की उसी इसाफ से इसका फल बनेगे तो बहुत बहतर और अच्छा लाब आप कमा सकते हैं इसकी आप बागवानी कर सकते हैं या फिर जो आपकी खेत की बाउंडरी है आजकल बहुत सारे लोग बाग परेशान है जो आवारा और चुट्टा पस हुए तो उनसे भी ये इसकी बाड़ टाइप आप बना सकते हैं खे बढ़ा हो जाता थोड़ा सा परिपक हो जाता तो दूसरे साल से फल लेना सुरू कर देखते हैं आप लोगों ने किसानजुला प्लांटेशन पर बहुत अधिक विजवास जताया और संस्ता काम बढ़ता जा रहा है टॉल फिरी नंबर संस्ता का जारी हो चुका है ये स्क् अपने चैनल को लाइक नहीं किया है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वही कर लें उसके लिए हम रिक्वेस्ट करते हैं एक नए मुकाम पर और नहीं उचाहियों पर किसानजुला प्लांटेशन को पहुचाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कर